नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका इस्टेडी फॉर्ट सिविल सिर्प्सेज में आरो 2016 वाला जो एक्जाम है 20 सितंबर को है उसके लिए अभी करीवें 18-19 दिन आपके पास बचे हैं इसमें क्या-क्या स्ट्रेटीजी होनी जी क्या-क्या फोकस होना जी इन सब यहां पर बात करेंगे most important topic count count से हैं यह सारी बात करेंगे देखिए आरो का पेपर जो है 200 नमबर का होगा एक पेपर आएगा 140 नमबर का उसमें GS प्लस reasoning होगी दूसरा वाला पेपर होगा 60 नमबर का और जो cut-off बनेगा वो दोनों को मिला के बनेगा 200 question आएंगे 200 नमबर होगे ठीक है official UPPCS की साइट से आरो 2016 का notification निकाना था तो उसमें negative नहीं होती थी पहली बात लेकिन चुकि 2018 में बदला हुआ है और UPPCS आयोग जो है कभी कबाद करांतिकारी डिजेन लेने के लिए मज़ूर है तो अगर हो जाए और नहीं हो जाए यह या तो admit card में और या फिर आपके examination की जो instruction होंगे setup वहाँ पर लिखा होगा खैर यह सारी बाते तो बेफालतु की हैं इसमें कोई मतलब नहीं है cut off कितना होगा यह सब चीजें last में यह focus करिए कि आपको करना क्या कहा है ज्यादा focus करिए revision पर अगर आप हमारे साथ पढ़ रहे हैं तो हमारे जो notes हैं उन पर ज्या जादा revision करेंगे वह ज्यादा बढ़िया रहेगा उसके बाद यह है कि यूपीपीसेस का जो pattern है उसको देखते हुए क्या क्या और से जैसन हो सकते हैं पहली बात तो 60 नंबर की आएगी हिंदी भया उसको निकलेक्ट मत कर देना चाहें इंग्लिश मीडिया मॉले हो चाहें करने भी पढ़ेंगे वरना कटॉप निकलना मुश्किल होता है पचास चालिस के असपर तो मतब 40-45 से ओपर तो आने ही चाहिए क्योंकि 200 में से total कटॉप बनेगा तब ही आप मेंस के लिए क्वालीफाई हो पाओगे आरो 2017 में हमने प्री में और मेंस में तो दोनों जो है पैच चलायते हैं हमारे जो है फाइनली 11 लोग सिलेक्टेड वे हुए थे मेंस वाले पैच से ठीक है तो यह है डेटा और मतलब मेंस के लिए भी हम तैयरी करवाएंगे उसके लिए अलग सब्सक्राइब कर जालो करेंगे लेकिन अभी प्री क्लियर करना बहुत जरूरी है तो साथ नंबर जो है दोसों में से एक वीडियो से कवर हो सकते हैं मैं सिर्फ वहीं बोल रहा हूं और मैं दावा कर रहा हूं और वादा भी कर रहा हूं आपने पूरा देखा तो आपको बहुत फैदा होगा वहां एक्जाम में आपको जो है यह बात पता चाहें चलेगी ठीक है आप मानिए मैं तो यह क्लेम करता हूं कि अगर आप वहां कर लोगे तो आप 55 से 60 के आसपस नंबर लगे और मुस्ट सारी चीजें वहां से होंगी क्योंकि सारे शब्द बताएगा हैं सारे शब्द बताएगा हैं जितने भी छे जो टॉपिक है इंपॉर्टेंट व 140 नंबर आपके पास 140 नंबर 140 question 140 में से 12 15 या फिर 20 तक maximum 20 तक पूछेंगी तो रीजनिंग यूपिपी से जरू के लिए कोई extra effort नहीं करना है ज्यादा कुछ जो है मगनमारी मत करिए कोई practice करने की अब ज़रूत नहीं है और उसमें क्या करिएगा उसमें आप उताने सालों क जो सीसेट वाले paper हैं हमने सीसेट का reasoning वाला पापा video दिया है आप उसको देख डालना यूपी पीसेज में जो आया हुए reasoning की question है वो हमने दिया हुआ है आप उसको देख डालिएगा उसमें से आपको हो जाएगा ठीक है तो यह एक important चीज है और यह मैं जो strategy video बना रहा current affair का पापा वीडियो प्लस यूपी current affair का पाप वीडियो दो वीडियो दिये हैं हमने इन दोनों को देख डालो 3035 जो है question और नंबर यहां से cover हो जाएंगे बिल्कुल जो है दावा भी है वादा भी है सब कुछ उसमें दिया हुआ हुआ है उसी से भी योल एक्जाम में भी सारे current affair आये थे दो जार यूपी PCS के 17 वाले आरो में भी उसी से आये थे हमारे जो current affair हम देते हैं study for civil service यूपी PCS के लिए हमने बहुत तयारी करी है और लगातार हमारा research एरियर आया है इसलिए यूपी PCS के लिए लोग बोलते है कि study for civil service के notes भी पढ़ लोग कई लोग सिले दूसरे जो दो current affair के पापा है total current affair यूपी का current affair उससे total current affair की तैयरी हो जाएगी उसके लावा भी अगस्त की news आ जाएगी आज वह और जिसक लेना बस उतना काफी हो जाएगा current में उत्ता करा हो गया ठीक तो यह करीबन जो है आपकी 30-35 नंबर यह मैंने आपको बता दिये प्लस पंदा नंबर का जो है reasoning का मैं एक पापा वीडियो दे रहा हूँ उसके बस practice कर लेना ठीक है तो total कितने होगा 50 इदर होगा और 60 इदर 110 question पर हम लोग पहुँचगे नंबर पर आप बचे है 90 नंबर उसमें मैं आप बता रहा हूँ एक economy का पापा वीडियो में दूँ है 25 question की बात कर रहा हूँ मैं 20-25 कम से कम इसी के साथ एक budget पापा वाला वीडियो और देख लेना यह जो है टोटन बलाके 25 question आपके cover कर देगा 110 और 25 135 तक तक तो इनी सिर्फ ये वीडियो देखके selective चीज़ें पढ़िए अगर आप study for civil service से त्यारी करते हैं तो जितने मैं इ description में डालना वीडियो वो जरूर देख लेना सारे जो है वो हो जाएंगा अभी economy का पापा वीडियो आना है और मिसलेनियस का पापा वीडियो आना है यह दोनों 10 सितंबर से पहले release हो जाएंगे पूरी कोशिश कर रहा हूं कि जल्दी से release कर दो 10 सितंबर last date है इसकी ठीक है को जो है रिवाइस कर सकते हो लेकिन यह देख लेना कि लिश्ट में कई बार गलत दिया होता है और आरो आरो एक्जाम में ज्यादा तर मतलब उसी से आ जाता है लुसेंट से अगर आप पढ़ रहो तो जो भी आपकी अगर कहीं और से त्यारी कर रहो तो पहली बात तो यह करें कि लिवीजनि करिये ज्यादा ज्यादा आपने नोड्स को रिवाइस करिये जितना हो सके जीएध्ना पर फोकस करिये हंदी लाएक पापा वीडियो दे दिया बस उसको पढ़के छोड़ दीजे डेली इया तो यह तो तोThis bit को थोड़ा-थोड़ा रिवाइस करिये उसमें से हो जाएगा साथ नमबर की मैंने पूरी प्रोब्रम आपकी दूर कर दी है ठीक है तो यह इस तरह से करीबन 135-144 नमबर मैंने आपको यह बता दिये जो सिर्फ वीडियो देखके आप आराम से जो है कि यह कवर कर सकते हो और बाकी इसके लावा भी तो आपने पढ़ कर रहा लो शे 7-8 गंटे का है उसमें सब कवर हो जाएगा उसका नहा अपडेटेड वाला भी रिलीज हो जाएगा ठीक है और पुराना वाला भी देख सकते हैं तब तक इन्वार्मेंट को जो नमबर्स है वो सब मैं पिक दे रहा हूं आपको टेलिग्राम फ्री में देख देख लिए उसमें कई सारी चीजे ऐसी हैं जो डायरेक्टली पूछी जाती है ठीक है प्रीवेश एर क्वेश्चन्स फिरीपीशन में बहुत फोकस होता है आप क्या कर रहा है मिक्सप करके दे रहा है तो प्रीवेश एर क्वेश्चन आप हमारा श्टभी पीर तबीशन क के पेपर जरूर लगा लेना हमने सारे दिये हुए अपने फ्री टेलिग्राममें वी दिये हूए जाहें आप प्रवत्ति रहती है उसके इलावा जो है मैंने आपको टोटल ही बता दिया अब का टॉप देखिए अगर निगेटिव ना रहा तो 145 जो है जाता था मिसा कटॉप अगर निगेटिव रहेगा तो भी बहुत कम नहीं जाएगा 135 से उपर ही जाएगा फिर भी 135 के असपास ही ज एक सके लिप ses अगरते निगेटिए को वर दिख में हैं और अगर जो है बुको कि युछे जब लोर यह जरूरे जेए ₹ अब यह दो निकाश्यु आज़्यूंड लेक्त जिए सिप के हां तो ऐस दुटल है करिएा ज這種 को दो तक्रक्राश में ॢोर्र scout है इस इस जोystemित फिर अभी study for civil services ने मैंने कली जो है एक पापा वीडियो रिलीस किया है spectrum के 500 questions और प्लस वो सारी listings सारा एक ही वीडियो में दे दिया है मैंने वो देख डालना वो बहुत फायदा करेगा तो ये एक वीडियो हो गया जो आपको पाट दस नंबर कवर कर देगा तो 135 तक हम पहुच चुके थे 10 नंबर इदर 145 ही हो गया प्लस उसके अलावा भी quality की भी एक लिस्टिंग में बनवा रहा हूं उसका भी पापा वीडियो जो है बचा हुआ है वो मैं दूँगा करीबं जो है 13 सितंबर के असपास ठीक है तो तीन पापा अभी आपको देने एक quality वाला फिर से दूँगा compilation revision list करके सिर्फ factual point दूँगा उसमें एक आपका economy और एक मिस्टिंग यह तीन पापा अभी आपको देखने हैं बाकी मैं यहां पर दे रहा हूं आपको ठीक है और अगर सिर्फ topics की बात करें तो भी यह सबसे important है modern history और उसमें भी लिस्टिंग न्यूस पेपर जो है किस ने कौन से लिखा कौन कौन जो है author रहा उसमें कौन से जो reward किस से संबंदित रहे हैं उसके में most important नेतायता हो गए प्लस जो है Congress के session कहा हुए किस गौर्णर जनरल में क्या जो है किया गया important important चीजें जितनी भी हो गई quality में जितनी भी लिस्टिंग है कौन किसको दिलाता है कौन किसको resign करता है प्लस आपकी most important fundamental जो articles है जो fundamental वाले एक से क्यावन तक तो रटी लेना जो आर्टिकल है टोटल जो आर्टिकल है institution के उसी में fundamental right हो गए DPSP हो गए यह सारे कौन सा किसके लिए important है part one में जो parts है वो किस से संबंदित है schedule किस से संबंदित है latest में जो है यह आपके CAG कौन है IB के chief कौन रोचीफ कौन है ब्रदानमंत्री कितनी number के हैं यह सारी email listing देता जाता हूं free वाले हमारे free वाले टेलिग्राम चैनल को अगर follow करें तो यह सब देखते है जाता हूं plus topics और बात करें तो मैंने बताई दिया पापर विडिम कवर कर दूँगा उसी के कुछ topics है 20th live stock census अभी तक question नहीं है latest exam में उससे आएगा ISFR UP और इंडिया की उससे जरूर आएगा उससे बीयो में नहीं आया था ठीक है census 2011 का data plus urbanization का data वह हम already दे चुके हैं UP census का data वह हम already दे चुके हैं प्लस crop जो diseases होती हैं वह आली कौन सा कल और किस की वजह से होता है यह यह सब फेवरेट topics हैं UP PCS के जिस पर बार बार question पूछते हैं green house gases की listing कौन कौन सी greenhouse gases होती है कौन कौन से जो है आपके अभी समय जैसे covid चला है तो covid से related जैसे plasma therapy है तो blood से related थोड़ी बहुत बाईवाले पढ़ लेना यह सारी चीज़े आपको पढ़नी पढ़ेंगे भी most important जो है listings है जोग्राफी की listing देख लो कौन सी नदी कहां पे है ठीक है यह जितनी भी listing है वालकेन वाला कहां पे माउंटेन कहां पे है ठीक है और अगर इंडिया में environment numbers की बात करें नैशनल पार्क कितने है रामजर साइट कितनी है अभी जैसे जो है रामजर साइट बढ़ गई है सबस कर रहा हूं ठीक है और इंडिया कौन से नंबर का इंपोर्टर बन गया है यह आपका इंडिया कौन से नंबर पे आ गया है फिर उसके अलावा यूपी पीसेस की खास आदत है कि करेंट में भी वह आली चीज़ें पूछता है कि जैसे अमीरों की लिस्ट में कितने अमीर है है सबसे अदक इस देस में ठीक है फॉर्चून वाली लिस्ट में इंडिया की कौन सी कंपनी है यह मतलब यह पेट कोईश्चन्स होते हैं यूपी पीसेस के चर्चित व्यक्तिकों की कोविड में कई सारे लोगों की डेथ हुई है उसमें से जो आलक कला से संस्क्रती से रि और कर देंगे तो यह कुछ इंपॉर्टन चीजे हैं लगातार आप फ्री टेलिग्राम में हमारे रहिए हम आपको लगातार देखिए जो है लास्ट के तेरा सितंबर से मतलब टोटल मैं पूरी दिन पिक ही दूंगा सिर्फ रिवीजन कर रहूंगा ठीक तो वह पांच-छ हैंगे जितनी हो सकता है प्रेक्टिस कर लो ठीक है प्रीवेसर कोईशन भी देखना जरूरी है अगर आप कहीं और से देखना है तो देखिए लेकिन देखिए जिरूर जहां से भी पढ़ रहा है लिस्टिंग जो फैक्ट्वल चीजें उस पर फोकस करिए ठीक है पॉलिट होती है कौन से के बाद क्या आया कौन सा आया क्वाइस अगर कोई किसी ने की रही हो तो वह बहुत इंप्रुट्टन होते हैं एंशेंट मेडिवल की जो मोस्ट इंपॉर्टन बुक से इंपॉटन होती इंपॉर्टन उती है उनकि ओधर नियजन कराऊंगा जैसे बी ऊ में फोकस करिए और दुनिया भर की जो चीजें चल लगातार लगातार तो कम से कम ऐसे आलत में यूपी पीसे से अखर अच्छा काम कर रहा है तो आम लोग जो है लगातार आप पढ़ाई करते रही है कोई और सपोर्ट चाहिए त deriv है में आल्द विष्टेजेहिन